अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? चलें अब अपनी उर्दू की किताब खोलें। सफ़ा नंबर उनचास मतलब पेज नंबर फोर्टी नाइन। हम देखते हैं आज हमने क्या पढ़ना है। आज हमने पढ़ना है चे। क्या पढ़ना है? चे। इससे मिलता जुलता हमने पहले भी कुछ पढ़ा था, किसी को याद है हमने क्या पढ़ा था? जीम। हाँ जी, जीम पढ़ा था। और आज आज हम पढ़ेंगे चे। जीम और चे एक जैसे हैं, लेकिन इनमें सिर्फ नुक्तों का फ़र्क है। जीम में एक नुक्ता होता है और चे में तीन नुक्ते। तो आज हम पढ़ेंगे चे और चे के साथ चे की आधी शक्ल। तो अब देखते हैं हम चे से क्या क्या बनता है। कोई मुझे बताएगा ये क्या बना हुआ है? चूज़ा। वेरी गुड। तो चे से चूज़ा, चे से चिड़िया, चे से चांद। सारे पढ़ें एक दफ़ा फिर से। चे से चूज़ा, चे से चिड़िया, चे से चांद। कोई मुझे बताएगा और क्या बनता है चे से? जैसे चे से चावल। और चावल हम किसके साथ खाते हैं? चम्मच। तो चे से चावल, चे से चम्मच। और क्या बनता है चे से? चे से चादर। चे से एक और चीज़ भी बनती है जो सबको बहुत पसंद है, आप बहुत शौक़ से खाते हैं। कोई बताएगा मुझे? चे से चॉकलेट। सबको पसंद पसंद है ना चॉकलेट? तो चे से चॉकलेट भी बनती है। चलिए अब मुझे बताएं आज हमने क्या पढ़ा? चे। चे से चूज़ा, चे से चिड़िया, चे से चांद। मेरे साथ फिर से पढ़ें। चे से चूज़ा, चे से चिड़िया, चे से चांद। ये तो हो गया आपका याद करने वाला काम, ये आपने याद करना है। अब हमने लिखने वाला काम जो आपने लिखना है वो देखते हैं आपने क्या लिखना है। तो सफ़ा नंबर पचास, पेज नंबर फिफ्टी पे आपने लिखने का काम करना है। क्या लिखना है आपने? चे और चे की आधी शक्ल। ये आपका लिखने का काम है और साथ में आपने याद भी करना है जो आज हमने पढ़ा है, ठीक है। तो पेरेंट्स आप इनको आज की डेट मेंशन कर दीजिए और सब बच्चे अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।